हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टू माई चैनल दोस्तों फिर सब सभी कस हुआ गथे टेक मेंट का एक नहा वीडियो पे तो दोस्तों आज की वीडियो पे हम बात करने वाला है सैमसंग गैलक्सी एम 51 जो 20 आफ सेप्टेमबर को आज ही लॉँच हुआ है और उसके साथ साथ कंपरिट करने एम सैमसंग गैलक्सी एम 31S का देखते हैं कौन जीता है बिकॉज यह जो फोन है इसका प्राइस रेंच अलग है जहां पे एम 51 आपको मिलता है 24,999 रूपीज पे और जो एम 31S है वो आपको मिलता है 21,499 रूपीज पे अब यह जो 3,500 पे साही होगा उसके बारे में भी बात करेंगे तो चलिए दोस्तो आजके इस वीडियो को स्टार्ट करते बड़ उससे पहले अगर आप लोग पहली बार इस चनल पे आयो तो जरू से जरू चनल को सब्सक्राइब करके बिल आकन कॉल पे प्रेस कर लेना वीडियो अच्छ पे आप लोगो 6.5 इंच का स्क्रीन मिलता है जहां पे एस्पेक रेशियो सेम है रेजलूशन सेम है इवन पीपी आई जो है पिक्सेल पर इंच वो सैमसंग गलक्सी एम 31 इस पे जादा है जहां पे 407 पीपी आप लोगो देखने को मिलता है अब रैम का बात करें तो 6 31S जो है वो आगे ही जा रहा है अब दोस्तो अगर बात करें यहां पे नेक्स्ट कुछ चीज़ का तो जहां पे दोनों पे ही आप लोगो 5G का सपोर्ट नहीं मिलता है उसके साथ साथ दोस्तो यहां पे आप लोगों का USB का बात करें तो USB Type-C version 2.0 तो दोनों पे ही है तो Type- 33,000 रुपिया का difference है अभी भी मार्केट पे नेक्स्ट अगर मैं extra बात करूँ तो सिर्फ आप लोगों के M51 पे NFC मिलता है इसको छोड़के कोई भी extra चीज़ अभी तक आप लोगों को देखने को नहीं मिला कैमेरा का बात करें तो दोस्तों दोनों पे ही same to same camera configuration है 64MP primary camera 12MP ultra wide 5MP macro 5MP depth sensor दोनों पे दोनों का aperture भी same है अगर मैं video recording का बात करूँ तो दोनों पे आप लोगों को 4K 30fps Ultra HD पे आप दोनों पे ही video record कर सकते हो इवेन दोस्तों यहाँ पे अगर मैं front camera का बात करूँ तो दोनों पे आप लोगो 32MP का punchol display मिलता है इवेन यहाँ पे अगर front camera का video recording का बात करूँ तो 1080p 30fps full HD पे आप लोग video record कर सकते हो कहाँ difference दिख रहा है आपको जहाँ पे आप लोगो 3500 रुपीज एक्स्ट्रा पे करना है किस चीज के लिए आप पे करोगे और भी चीज में बताऊंगा देखते रहो आगे Android version 10 दोनों पे है processor प्रोसेसर का अगर मैं बात करो तो M51 पे आप लोगो को मिलता है Snapdragon 730G processor जहाँ पे M31S पे आप लोगो मिलता है Exynos 9611 का processor अब देखो दोस्तों यहाँ पे एक बात बता दू मैं जो Realme X2 यूज करते हो 8GV 120, 8GV variant उस पे भी 730G processor है और उसका price है 20,000 रूपीज तो आपको अगर सेम 730G processor ही मिल रहा है जहाँ पे लगबग जो specification है वो सेम है तो आप क्यूँ मतलब अगर मैं compare करो Realme X2 से तो you have to pay 5,000 रूपीज एक्स्ट्रा आपको वहाँ पे RAM भी कम मिल रहा है इवेन अगर मैं यहाँ पे M31 इसका भी बात करूँ चो जो 9611 processor मिलता है वो ऐसा processor नहीं कि आप उसकी use ही नहीं कर सकते काफी अच्छा processor भी माना जाता है यह 9611 को तो कहां पे आप 3,500 रूपीज एक्स्ट्रा पे करोगे किस चीज के लिए पे करोगे यह बस मेरे को comment करके ब प्रियेट किया जा रहे है वो 7,000 इमेज बैटरी है अब M31 इस पर आप लोगो 6000 इमेज बैटरी मिलता है विट जो 25 वर्ट फर्स चर्ची अब बताव 1000 इमेज का बैटरी का डिफरेंस में आपको कितना problem हो जाएगा 6000 इमेज का बैटरी is more than sufficient so obviously दोसों यह जो जो फोन है इस पर कोई भी अंतर नहीं है सिर्फ मार्केट पे M51 को लेके एक हाइप क्रियार किया जा रहा है जिसके लिए जो हम लोग जैसे यूजर है हम लोग सोच रहे है कि M51 काफी अच्छा फोन है और उसको बाई करना बढ़ यहाँ पे मैं आप लोग को clearly बता दिया कि जो M31S है और M51 है इस में से कोई भी difference नहीं है तो यहाँ पे कोई point ही नहीं बनता है एकस्ता 3500 रुपीज पेक करने का सिर्फ M51 के लिए तो मेरा अगर suggestion आप लोग पूछोगी या मेरा opinion आप लोग पूछोगी तो obviously I will suggest M31 M31S rather than M51 अब आपको अगर लगता है कि नहीं भाई market पी यह नया आया है यह phone जब इसको क्या meanest monster या कुछ बताया जा रहा है तो मैं उसको use करूँगा देन अलग बात है बट अगर आप performance की साब से देखो आप specification की साब से देखो तो obviously आपको M31S पे जो मिल रहा है वो more than sufficient है ताकि आप लोग का जो मतलब महनत का कमाई है वो बच जाए आप लोग अच्छा phone को use कर सको तो चलो दोस्तों उमीद करूँगा वीडियो अच्छा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करो दोस्तों लोग के शाद शियर करो चैनल पे नहीं अच्छा लो झाल झाल झाल